कैनेडा दी तर्थी ते पंजाबियां दा मोड केवें बज्या आउ आज इस बारे जान दे हैं गल आज तों 115 कु साल पुराणी यानी की उन्नी सौवयां दे शुरू दे साल लां दी है उन्ना दिना विचे अस्ट्रेलिया तो वापस आये कुछ सिखां दे नाल जला लहौर, लुधियाना, पटियाला, फिरोजबुर अते जला जलंदर दे बहुत सारे निवासी आस्ट्रेलिया जान दे ले हौंग कॉंग पहुंचे उन्ना नू उत्ते पहुंच के पता लगा कि अस्ट्रेलिया एशिया ही लोकां दे लई बंद हो गया है फिर उन्ना नू जहाज कंपनियाना गलबा दोरान पता लगा कि कैनड़ा अते अमेरिका वास्ते मज़दूरां दी बहुत डिमांड है अस्ट्रेलिया तो आइस एक थोड़ी बहुती अंग्रेजी बोलनी जान दे सन उन्नने अमरीका दे वपारियां कंपनियां दे अजन्टा अते पादरियां तो इस गल्दी पुष्टी किती कि अमेरिका कैनड़ाच मज़दूरी बहुत काट है कटो कट पांच चेर पे दिहाडी मिल जन्दी है जद की फिजी, वेस्टन्डीज अते होर टापुआ तो आई लोग पोख दोख दियां ही कहानियां सुनों दे सन इस सारियां गल्ला सुनके उन्ना सिखा ने कैनड़ा अमेरिका वाल जान दा फैसला कर लिया जदोना सिखाने हांकांग रिंदे होर घुरपाईयां ना सलाहा कितियां ता ओ भी नाल जाननों तेयार हो गए कईयां निकेहा तुसी उत्थे जाके साननू कामदे बारे लिख देना जेकर सब कुछ ठीक होया ता असी भी आ जावांगे ते जेकर कामदा मिले आ ता असी तुहानू वापसी दियां टिक्टा पेज देवांगे इस तरह पहले जथे दे विच पच्चीती सिख जहाजे चड़ गए अते जिनने गए सारे ही कैनडा जा उत्तरे ए सारे पामे पहला हांग कांग समेत होर टापूंआते रहे सन पर कैनडा दे रहन सैं तो अंजान सन इनननू कई महीने इत्थे कामना मिले आ अते रोटी पाणी दी तंगी कटनी वी मजबूर हो गय इननने अपने दुख बारे हांग कांग वालयानू कोज ना लिखेया पर ओ समझे की साड़े पाई कैनडा विच जाके कामच रोज गए हन ते साननू लिखनाई पोल गए ए गल 1904 यां पांजदी होवेगी की थोड़े दिनाच ही होंग कांग तों सैंकडे पंजबी कैनला दी तरती ते जावत रे जद की कम पहलना आयानों वी नई सी मिल रहा इनना सिखांच कई रहतवान सिखवी सन उनना विच एक बहुत ही परुपकारी सिख पाई अर्जन सिंग पिंड मलक जिला लुद्याना दे सन जिननानू बाकी कौमी सेवक परंपुज अते सिख संत आध नावानाल पुकार दे सन पाई अर्जन सिंग थोड़ी बहुत अंगरेजी बोलना मी जान दे सन इस शहर दे कार खान्याच तुर फिर के कामलब्बन लगे पोर्ट मुडी च एक लकड मिलदे मैनेजर ने इनन दा इमतिहान लेन दे लई इनननू काम देन दा प्रोसा देता पाई अर्जन सिंग ने चांटवे पच्चीती जवान कामते जान दे लई तयार कीते अधे जान तो पहला उननू समझाया की साड़ी जित हार दा देन समझो जे असी आज मैनेजर खुश कर लेया ता इस देश्च मैदान मार लेया पाई साब दिये गल सुन के सिंगाने बहुत जोर लाके काम कीता जिनना काम पांच-पांच गोरे कर दे सन ओ इकल्ले अकल्ले सिखने ही पूरा कर देता जेडिया लकडा चुकननू गोरे कोडे जोडी फिर दे सन सिखाने हत्था नाल ही तो देतिया जित्थे गोरे रेडे जोड़ दे फिरन, उत्थे दोदो सेख मोड़ें उपर लकड चुकी फिरन जित्थे गोरें दा रेडा कोडे खेच दे, उत्थे सेख आप ही रेडा खेच देन एक काम देख के मैनेजर दंग रह गया ओ सिखां दे काम तो बहुत खुश होया अते परबावित होया उसने पाई अर्जन सेंग नू दो पाशिया रख लिया अते केहा जिनने पंजाबी तुहानू मिल सक्दे हन ले आओ मैं दो सो तक पंजाबी इस मेल च रख सकता हा जेड़े सिख वेन कूवर्च वेले बैठे सन उनना सार्यानू पाई अर्जन सेंग ने कामते रख वा देतता पाई साब ने काम लगवाँ तो पहला सार्यानू तागीद किती की काम जोर लगाके करना है अते सोच समझ के वर्तना है ये ना होवे कि कोई होर कौम साड़े नणों चंगा काम करके विखा देवे अते साड़ी जगाते कामते आन लगे लकड मिलदे मालक पंजाबियां प्रती पुलेखे चुसन उन्नाने कदे पंजाबियांनू काम करदे नहीं सी देख्या जोदों उन्हाने पंजाबियानों काम कर दे वेक्या ता सारे पुले के दूर कर देते गोरे मैनेजर ने पंजाबी मजदूरां दे कारनाम में अखबारां ची शपवा देते कैनडा ची पंजाबी मजदूरां दी ताग पाई तां केनडा चे पंजाबी पाल्या ना लब्बन वाली गाल होई रेलवे पडड़ी लकड मेल दे एन विचकार दी लंग दी सी पंजाबियां ता एनना नाम बनेया की रेल गड़ी चे सफर करन वेले केनडा दे यात्रू आने रेलवे कंपणी तों लकड मेल चे पांच मेंड देले गड़ी रोकंदी सफार्ष कीती कियो पंजाबियां नू काम कारदे देखना चौंदे हन ओना दी ए मंग रेलवे कंपणी वलों मंजूर कार लेती गई इस रेलवे कंपणी दे जहाज वी चाल दे सन अथे कैनडा नू अबाद करन दा काम भी इस कंपणी कोल ही सी इस कंपणी ने पंजाबियां दे काम दी ताक देखके 15,000 पंजाबियां नू काम उत्ते लाउन दा जिम्मा ले लेया कंपणी ने इस सारी जम्मेवारी लाई कि जे पंजाबियां नू काम ना मिले ता उक काम उत्ते रखेगी जां बिणा किराया लाए अपने खर्चेते होंग कोंग पहचा देवेगी इस तरह दोस्तों कैनडा ची पंजाबियां ने अपनी सक्त मेहनत नाल चंडे गड़े ते बाकी कौमा नू पिछे चड़ देता इस सारी कटना माबारे उस वेले इत्थे मौजूद गदरी पाई करतार सिंग नमा चंद ने अपनियां लिखतांच लिख्या सी गदरी बाबियां दियां इना लिखता नू बहुत ही मेहनत नाल इकठियां करके कुछ साल पहला राजविंदर सिंग राही ने किताब गदर लेर दी असली गाथा पाग एक अते दो दे नाम हेठ शपो आया सी उमीद करांगा दोसो तो हनुए जानकारी पसांद आई होवेगी चैनल नू जरूर सब्सक्राइब करना ते इस वीडियो नू आपने होर सेख पाईयां देनाल सांजयां जरूर करना मुड मिलांगे एक होर नमी जानकारी देनाल ता तक देले सास्रीय काल झाल